कि टेस्टी देखने में लग रहा है पूल पूल के तो इस वेलकम टो माई निव ब्लॉग तो गाइस अभी हम आये हैं मेरे गाउं से थोड़ा दूर है अदलपुर उहां है और मनिश्वाई को बुला है यह थोड़ा मोरा हेल्फ कर देंगे तो सोच अभी घर पे खृत है तो सो गाइस तो पहुंच चुके हैं वह लूकेशन इधर ही है तो आपको दिखाते हैं आसे रेट यह रहा देख सकते हो कितना खतरनाक रेट चला है जादा आगे तक नहीं जा सकते हैं बहुत ही खत्रा है तो गाइस यह था वहां तक जो कि नॉर्माली इधर से उस पार जा सकते थे पहले सब लोग उधर जाते थे उधर खेत हुथ है तो गाइस यह पानी के वज़़ा से पुरा टुट चुका है और गाइस यहां का रेट बहुत ही मस्त लग रहा है और भी उधर से आता है देख सकते हो और इधर भी बहुत ही बढ़िया लगा है सब में पानी था यह रोड जो देख रहे हो आप इस सब पूरा भरा हुआ था कुछ दिन पहले तो अभी तो कुछ कम हुआ है और यह बगल से नदी जाती है जो की आगे जाके मिल जाता है और देख सकते हो इधर भी पानी है बहुत थारा और यह मकान के आगे भी पूरा पानी लगा हुआ है इधर उधर दोनों साइड पानी है हम लोग चलते हैं नदी के नीचे और आपको दिखाते हैं यह नाव रहा और यह यह रहा पुल ब्रहोना घाटका और इधर पानी है भी तो थोड़ा पानी बहुत कम पानी के अंदर दिख रहा है देख सकतो यह सब अंदर है और यह पूरा दिख रहा है देख सकते हो यह अंदर का श्रीन आप लोग को दिख रहा है और गाइस वहां पर मचली बहुत है तो हम कोशिज करते हैं अंदर जाने का यह रहा गाईस झाल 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 भी हाईज पारे वहाईज लीभी हाईज बार इस वहाईज साथ चुके और अबी जरा है मनीश और मनीश जारा पैड़ दोने तो गाइस पारे बात थंड है कि पारे बात अच्छा पानी है और पूरा किलीन भी है मनीश चला गया और गाइस वहां सभी आया है बहुत मज़ा है वहां पे बैठ के क्या है यह दिग गया हमको किकरा और यह विचारा फस चुका है इसको पानी में जाना हो चाहिए और यह गंदा में आगे फस गया तो गाइस यह रहा में बर्वानागाड का पूल पूल के साइड में बहुत ही गज्चव का ओश्रम का यह लुकेशन है इस पार भी और उधर भी तो गाइस उधर तो दिखेगा नहीं क्योंकि संलाइट इधर है तो इधर बहुत ही मस्त लग रहा है देखने में आप देख सक है पानी तो गाइस बहुत ही मस्त का लुकेशन है यह पर और देखने में बहुत मस्त लग रहा है यहां यहां तक पानी है पहले बहुत अंदर तक पानी था तेकिन अब तो कम गया गाइस देख सकते हो बैट ग्राउं अब अब जाए तो आए थे आप नहीं दिखा कर जो पानी बढ़ गया था घाट से तो एक्च्वाली साम हो गया है और जश्ट अभी हम लोग पाटी कर रहे हैं चिकन पाटी तो अब बनेगा चिकन तो हम लोग इधर गोलू पे आभी है गाइस अभी चिकन बना रहे हैं और धुआ बहुत हो रहा है देख सकते हो यहाँ पर जरना है और चिकन यह रहा तो अभी तो जश्ट चरहाएं ही है तो अभी बनडा है और यह बच्चा हेलप कर रहा है क्या अज चलेगी पाटी हम है तो गाइस इधर बन रहे है चावल और इधर जरना चिरा रहा है और यह रहा विकास बईया गुड़ू बईया और इधर बन रहे है चिकन और चिकन बहुत ही टेश्टी देखने में लग रहा है जब ज़त मजा आता है चिकन पाटी करने में और यह रहा है चिकन हमसे तो अच्छा से लारा भी ने जा रहा है और यह सब को बनाने वाले है टेस्टी बनाते हैं भोजी बनाते हैं क्या घएस इधर चावल हो ब्लूजे चछिकन ड्यच करेयश चुका है एभ भी हम लोग कहेंगे वह भी आप पतल भे ले आए तो पतल पे ही खाएंगी कि आसितर पतल लग चुगा और समय अब भी खाएगा अधिकास है हाँ वही असर है ओ तो गाइस अभी चलेगी चिकन पाटी तो लोग बैठे गाएं और इसे गुड़ू के बैठेंगे और वो खुद तो बीडियो बना रहे हैं और यह बाइस को टावल तो गाइस यह चिकन चावल मिल गया और अपन लोग यह इन्होंने बहुत टेस्टी बनाया था और फिर घर जाके ज्यादा टाइम हो गया फिर सोते हैं तो फाइनली खाकर आ चुके हैं घर पे आ गया है और अभी गर्मी ज्यादा हो रही थी तो नीचे ने शो कर आ गया है चत पे सोने तो गाइस अभी सट वर्ट पुरा खोल लिए तो गाइस इस वीडियो को यहीं पर इंड करते हैं प्लीज लाइक कॉमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब